यहाँ ये भी तो देखना होगा ना कि अजीत पवार जो क्लेम करके आए थे, क्या वो डिलीवर कर पाए? नहीं डिलीवर कर पाए। तो राजनीति तो इसी तरह से गिव एंड टेक चलता है ना।
ठीक है।
अगर आपका प्रभाव नहीं है, आप जि, जिस वजह से आप आए हैं वो नहीं कर पा रहे हैं, और आने वाले विधानसभा चुनाव में अगर अजीत पवार की वजह से बहुत ऐड नहीं हो रहा होगा, और अगर हम लोग इतनी चर्चा कर रहे हैं, कल हमने कह दिया या आज चर्चा हो गई प्रफुल्ल पटेल से ये हो जाएगा या दूसरी बातें हो जाएगी, तो क्या भारतीय जनता पार्टी के टॉप पर बैठे लोग जो साम दाम दंड भेद सब कर लेते हैं, हर राजनीतिक गोटी बहुत अच्छे से बिठाते हैं, जरा से नफा नुकसान को देखते हैं, वो इसको नहीं समझ रहे होंगे क्या?
अच्छा, आप अपने अपने सूबे का बताइए, यूपी के, यूपी से जो नाम आए हैं अभी तक, आपको लगता है यूपी के लिए ठीक है?
नहीं, मुझे नहीं लगता। मुझे बहुत अच्छा रिप्रेजेंटेशन नहीं दिख रहा है, क्योंकि सहयोगियों का रिप्रेजेंटेशन तो बड़ा क्लियर है, उसमें आप कुछ कर नहीं सकते अगर जयंत चौधरी की बात करें या अनुप्रिया पटेल की बात करें। और लेकिन अब राजनाथ सिंह तो जाहिर है वो तो आ, मतलब एक तरह से कहें वो तो टॉप लीडरशिप में है, तो उसमें कुछ है नहीं। पंकज चौधरी एक हैं, लेकिन जब हम देखते हैं ना तो भारतीय जनता पार्टी के कैडर से कितना रिप्रेजेंटेशन है, ये मेरे मन में सवाल बार बार आता है। और उत्तर प्रदेश में एक बड़ी वजह ये रही है, जब आप टिकट डिस्ट्रीब्यूशन की बात करते हैं, जब आप हारी हुई सीटों की समीक्षा करते हैं, जब आप जिनको नया टिकट भी दिया वो कैसे लोग थे, तो उस पर यह सवाल खड़ा होता है। तो मेरा अभी भी ये मानना है कि उत्तर प्रदेश में हो सकता है कि इस वाले में ना करें, आगे कुछ करना हो, लेकिन निश्चित तौर पर और लोगों को जो गुंजाइश, जिसको हम कहते हैं ना कि अपना कैडर कहां है, इनके कार्यकर्ता कहां है, बीजेपी का वर्कर कहां है, उसकी जरूरत बहुत है।
अनंत जी, कोई ब्रॉड थीम आपको मंत्रिमंडल में जो दिखाई दे रही है कंटिन्यूटी के अलावा, या वही है सब?
जैसे एक जोड़ दूं तो आनंद जी उसमें जोड़ेंगे। अब उत्तर प्रदेश में आपके उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक हैं, अब उनको भी आप ब्राह्मणों का नेता कह सकते हैं। अब उप मुख्यमंत्री हैं वो, कौन सा कैडर जाएगा भाई उनके?
भाई वो नेता है और ब्राह्मण है, दोनों है,
नहीं है, है वही बड़े नेता हैं, लेकिन कौन जाएगा उनके पास?
पर नेता हैं, ब्राह्मण है, पर ब्राह्मणों के नेता नहीं है, ये हम बता रहे हैं ना आपको।
ये आप ये आप तय कीजिए।
और जो बीजेपी काडर की बात हो रही है, ब्रजेश मिश्रा के साथ देखिए लगातार बीएसपी के लोग बने हुए हैं, और ब्रजेश पाठक के साथ, क्षमा करिएगा, और ऐसा लगता है कि जैसे भाजपा के कार्यकर्ता उपेक्षित महसूस करते हैं।
ब्रजेश पाठक।
तो अगर आप बाहर के जो लोग आए हुए हैं भारतीय जनता पार्टी में, उनको ज्यादा महत्व दीजिएगा और अपने कार्यकर्ताओं को कम महत्व दीजिएगा सौरभ जी, तो मुझे लगता है कार्यकर्ता क्यों लगा रहता है, उसके एस्पिरेशंस होते हैं, अच्छा हम मंत्री बन जाएंगे, हम मतलब हम या हमसे आइडेंटिफाइड लोग बन जाएंगे। जब वो टूटता है तब लोगों का दिल जो है वो टूटता है, और उसकी परिणति इस चुनाव परिणाम में भारतीय जनता पार्टी ने देखी कि किस तरह अपने कार्यकर्ताओं को, मतलब कार्यकर्ता घर बैठ गया। आपको मैं बता रहा हूं कि वाराणसी से मेरे बात बात हुई, वहां पर्ची तक नहीं बटे आधे क्षेत्र में, है ना। तो अब क्या बताऊं, ताज नदेसर में बैठकें होती रही और कार्यकर्ता दूर रहे।
ताज नदेसर में तो एक दो बड़े नेता ही रहते हैं।
आप नहीं नहीं, बहुत सारे नेता रहे थे वहां। और और वो जो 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 प्रधानमंत्री, जो व्यक्ति प्रधानमंत्री के क्षेत्र का प्रतिनिधित्व कर, मतलब देखभाल करने वाला था, रोज ताज में बैठा मिलेगा आपको अभी वो।
नहीं नहीं नहीं, गाजियाबाद में नहीं बटी है पर्ची, गाजियाबाद में कॉल सेंटर से पर्ची बटी।
तो ऐसे कार्यकर्ताओं पर आपने भरोसा जताया जो जो लोगों तक पहुंचा ही नहीं। अयोध्या क्यों हार गए, फैजाबाद, वहां के लोग हमें बता रहे हैं अभी कि कोई पर्ची ही देने नहीं आया। एक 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 पीठ है, वहां 45 वोट हैं।